Hello everyone, good morning, welcome back to my another vlog. आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ और आज के व्लॉग में भी स्वागत है। तो गाइस सुबह सुबह से व्लॉग स्टार्ट करी हूँ और अभी ब्रश करने वाली हूँ। तो गाइस हमेशा आप सबको मैं एक ऐसा चीज़ दिखाती हूँ कि हमेशा घर का काम, घर का काम, तो आज भी घर का काम ही दिखाने वाली हूँ, लेकिन कुछ अलग सा बोलने वाली हूँ। तो गाइस मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे कि दी आपसे इंस्पायर होकर हम लोग भी ब्लॉग बनाना चाहते हैं, दी आ, हमको आपको देखकर पॉजिटिव वाइब आता है, ब्लॉग बनाने का मन करता है। तो मैं उन सभी लेडीज़ों को बोलती हूँ और रिसेंटली मुझे कल ही एक आया था कॉमेंट, पूजा सुबेरी, उन्होंने दिया था। तो मैं उन सभी लेडीज़ों को बोलना चाहती हूँ कि गाइस चलो करो, अगर घर में बैठकर अगर तुम लोग भी ब्लॉग बनाना चाहते हो तो बनाओ, क्योंकि गाइस अगर घर में बैठकर अनजान दो लोग आप लोगों को पहचानने लगे ना तो ये बहुत बड़ी बात है। क्योंकि मैं भी कोई बड़ी यूट्यूबर नहीं हूँ, आप लोगों को ज्ञान दे रही हूँ, आप लोग ये सोच रहे होंगे, लेकिन जो मैंने एक्सपीरियंस किया ना मैं वो आप सबको बता रही हूँ। मैं भी पहले पहले एक साधारण से घर में बैठने वाली हाउस वाइफ ही थी, लेकिन आज मेरे हस्बैंड ने मुझे इतना विश्वास दिलाया, इतना confidence दिया, इतना इंकरेज किया है, इसके वजह से आज मैं एक व्लॉग बना रही हूँ और आज टू के लोग मुझे जानते हैं, मुझसे मुझसे बातें करते हैं, कमेंट देते हैं, मेरा वीडियो पसंद करते हैं। तो गाइज मैंने भी पहले पहले ना ऐसा सोचा था कि कौन देखेगा, किसको किसको देखने का मन करेगा मेरा व्लॉग, लेकिन आज सभी लोग देख रहे हैं। तो बस अपने ऊपर भरोसा रखिए, confidence रखिए, अपने ऊपर बिलीव रखिए और आप अपने साथ एक वो स्ट्रॉन्ग पिलर होना चाहिए जो आप सबको बहुत सारा confidence दे, चाहे वो मदर इन लो, चाहे वो मदर हो, चाहे वो बच्चे हो, चाहे वो हस्बैंड हो। मेरे पास हस्बैंड थे इसीलिए मैंने इतना सारा कर पाई हूँ। तो मैं आप सबको बताना चाहती हूँ, खुद पे भरोसा रखो, खुद पे बिलीव करो और करते जाओ। कोशिश नहीं करोगे तो रिजल्ट कहाँ से मिलेगा? एक बार कोशिश तो करो, कोशिश करने पर गाइस सब कुछ मिलता है। और लोगों का तो कभी मत सुनना, क्योंकि लोगों का काम ही है कहना, वो बोलते रहेंगे, आप लोग करते रहो। उन बोलने वालों का मुँह बंद कराओ गाइस, क्योंकि मेरे पीछे ना पीठ पीछे बहुत सारे लोगों ने हंसी मजाक किया था, बहुत सारे बातें की थी, लेकिन कुछ करके दिखाया। आप लोग बस ये सोचो कि कुछ तो करेंगे, क्योंकि भगवान ने आप सबको यहाँ पे भेजा है ना, कुछ ना कुछ खूबी के साथ तो भेजा ही है। किसी को कुकिंग का कुकिंग अच्छा होगा, किसी का डांस, किसी का म्यूजिक, किसी के घर के काम, वही दिखाओ, जो है वही दिखाओ, जो कर सकते हो वही करो, क्योंकि अगर आप confidence होंगे ना तो सब कुछ कर पाओगे और एक दिन जरूर होगा गाइस। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं आज का डेली का व्लॉग। और गाइस आज आप सबको मैं एक मैंगो रेसिपी देने वाली हूँ, अचार का रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है आम, मैंने लिया है एक के जी आम, आप अपना अनुसार ले सकते हो। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने आम को धोया, धोने के बाद एक कॉटन के कपड़े से पोंछ रही हूँ, क्योंकि इसको आप धूप में सुखाना नहीं है। और ये आम का अचार बनाना बहुत ही आसान है, आप सबको धूप में सुखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आप लोग ये टेंशन भी मत लेना कि आज हमने आम काटा है, कल धूप लगेगा नहीं लगेगा, कल सूखेगा नहीं सूखेगा, ये करना कोई मतलब ये टेंशन लेनी ही नहीं है। इसीलिए आम को धोया, उसको अच्छे से कॉटन से कपड़े से पोंछना पड़ेगा। उसके बाद इसका जो छिलका है वो निकालना पड़ेगा। तो छिलका निकालने टाइम गाइस ज़्यादा गहराई से मत काटिएगा, बस ऊपर ऊपर का जो छिलका है वो निकालिएगा।
और मैं बोल ही रही हूँ, ये बहुत झटपट था और बहुत टेस्टी रेसिपी है और हम लोग का जो चामड़े भात होता है मतलब येलो राइस, उसके साथ तो ये बहुत ही टेस्टी होता है गाइस, बहुत ही टेस्टी। और आप रोटी, पराठा कुछ भी जो है उसी के साथ खा सकते हो, बहुत मतलब अच्छा और बहुत इंस्टेंट बनने वाला ये मैंगो रेसिपी है। तो चलिए अभी मैंने यहाँ पे जितना भी आम है वो उसका छिलका निकाल लिया है। अभी इसको हम करेंगे कद्दूकस। आप लोग पतले पतले से काट भी सकते हो, लेकिन इससे ये जो मैं बना रही हूँ मैंगो का आम का रेसिपी, इसमें ना ये कद्दूकस करने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे कद्दूकस कर रही हूँ। और आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये जितना भी आप लोग कद्दूकस करने वाला सामान है, उसके बाद जो पतीला है जो भी है उसमें थोड़ा सा पानी नहीं होना चाहिए। और जब कद्दूकस करोगे ना तो आप लोग ये भी ध्यान रखिएगा कि जो गुट गुटली होता है वो कद्दूकस ना हो जाए, क्योंकि वो बहुत कड़वा कड़वा होता है ना, तो फिर आप लोगों का जो अचार है वो कड़वा हो जाएगा। तो इसके अगर इससे बचना है ना तो एक काम करिएगा, थोड़ा सा आप लोग कद्दूकस कर लीजिएगा, उसके बाद इसे गुटली निकाल लीजिएगा, उसके बाद फिर इसको कद्दूकस कर दीजिएगा। तो मैं ऐसे करके सारा जो आम है वो मैं कद्दूकस कर लूँगी और इसमें धूप में सुखाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बार बार बोल रही हूँ, ये मतलब इंस्टेंट बनने इंस्टेंट बनने वाला है, झटपट वाला है और कुछ भी नहीं चाहिए। और देखिए मैंने जितना भी आम था सबको मैंने कद्दूकस कर लिया है और अभी इसको हम थोड़ा सा हल्दी और नमक डालेंगे और इसमें पानी भी रहेगा गाइस। तो आप लोग ये मत सोचना कि इसमें इतना सारा पानी निकल रहा है ये खराब हो जाएगा, नहीं गाइस, ये जो पानी है ना इससे असली टेस्ट आने वाला है। तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालिए, थोड़ा सा हल्दी डालिए, उसके बाद मिक्स करिए। तो जो ये नमक डालेंगे ना आप लोग, नमक डालने के बाद भी बहुत सारा पानी निकलेगा, तो आप लोगों को घबराना नहीं है क्योंकि ये पानी निकलता ही है और पानी निकलने से भी ये अचार ख़राब नहीं हो जा नहीं होगा, मैं गारंटी देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे पानी निकल निकल भी रहा है, आप सब देख ही सकते हो। तो अभी हमने जो हल्दी और नमक लगा आ, मतलब डाल के मिक्स किया था, तो इसके बाद हम डालेंगे अभी मसाले, जो अचार में डालते हैं वो मसाले। तो सबसे पहले तो हमने जो सूखी मिर्ची कुटी थी वो डाला, उसके बाद मसाले डाले। मसाले में था जीरा, मेथी और सौंफ, उसके बाद धनिया, उसको अच्छे से दरदरा पीस कर डाला है, हम लोग पीस के रखते हैं। उसके बाद फिर नमक, उसके बाद फिर आपके पास अगर किसी अचार का तेल और ऑयल और मसाले होना तो वो डाल सकते हो। हमारे पास एलिफेंट एप्पल का अचार का डाला हुआ ऑयल और मसाला था वो डाल दिया है। और ये ध्यान रखिएगा कि वो बिगड़ा बिगड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, खराब हुआ हुआ नहीं होना चाहिए। तो हम लोगों ने वही ऑयल डाला है। अगर आप आपके पास नहीं है तो आप जो मस्टर्ड ऑयल आता है उसको गरम करके ठंडा करके फिर डालिएगा। तो मैं फिर से बोली हूँ, हम लोग के पास अचार का मसाला और ऑयल था तो इसीलिए वही डाला है। तो देखिए इतना टेस्टी, इतना टेम्पटिंग लग रहा है ना, ये देखकर ही खाने का मन कर रहा होगा और आपके मुंह से तो पानी ज़रूर निकल रहा होगा।
अभी भी मेरे मुँह से पानी निकल रहा है। तो देखिए ये हम लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद हम डाले कंटेनर में। तो आप लोग अगर चाहते हो तो विनेगर डाल सकते हो, अगर कुछ दिन आपको रख के खाना है तो। तो हम लोग यहाँ पे विनेगर नहीं रख रहे क्योंकि हम तो कल से ही स्टार्ट करने वाले हैं, इसीलिए। तो यहाँ पे हमने प्लास्टिक के डब्बे में भर के रखा है। अगर आप चाहते हो तो जो कांच के वाला आता है उसमें भी भर के रख सकते हो। तो फिर हम लोगों ने जितना भी आम का अचार बनाया था वो सारा कंटेनर में रख दिया है। तो अभी इसको हम आप अगर चाहते हो तो धूप में रख सकते हो, लेकिन धूप में रखने से और ज़्यादा खट्टा होता है तो अच्छा होता है। तो फिर कल से तो हम लोग स्टार्ट करने ही वाले हैं इसको। ये अचार बन चुका है इंस्टेंस वाला इंस्टेंट वाला। तो बस बनाइए, खाइए, बहुत ही टेस्टी होता है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। उसके बाद फिर गाइस मैं चली गई हूँ गार्डनिंग, थोड़ा सा गार्डनिंग करने के लिए। मतलब मम्मी ने यहाँ पे बहुत सारे फूल पौधे लेके आए थे, बहुत सारे फूल ऐसे ही छोड़ दिया था बिना लगाए। तो मैंने सोचा आज धूप भी नहीं है, बारिश हो रहा है, तो ये सारा पौधे वगैरह मैं लगा देती हूँ जब तक मैं हूँ। अभी तो ज़्यादा दिन भी नहीं हूँ, दो तीन दिन के बाद मैं चली ही जाने वाली हूँ, इसीलिए मैंने सबको जितना भी फूल वगैरह था सारा मैंने लगा रही हूँ। तो आप लोग ने मुझे बोला था कि दी आप गार्डनिंग कैसे करती हो, मुझे हम लोग को टिप्स बताना। तो सबसे पहले तो गाइस किसी के घर से अगर कोई फूल का पुली वगैरह या कटिंग वगैरह लेके आती हो ना, सबसे पहले आप लोग रेत में लगाना, क्योंकि रेत में लगाने से ना इतना बड़ा जड़ निकल आता है। अभी मैंने आप सबको दिखाया, क्योंकि किसी के घर से आप लोग जब कटिंग वगैरह पुली वगैरह लेके आती हो ना, तो अगर नीचे जड़ मतलब जो जड़ वगैरह नहीं होता है ना, तो वो अच्छे से मतलब कभी-कभी मर भी जाता है। तो रेत में ला के डालने से ना रेत में बहुत जल्दी नीचे मतलब जड़ वगैरह निकल आता है, तो बहुत अच्छा होता है। इसीलिए सबसे पहले रेत में ही डालकर उसको थोड़ा सा बड़ा कर देना, उसके बाद फिर लगाना मिट्टी में। तो जो सदाबहार फूल है ना, वो गर्मी दिनों में बहुत अच्छा होता है, क्योंकि वो जल्दी मरता भी नहीं है और ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा कुछ भी नहीं। और सबसे बड़ी बात तो आप लोग जब फूल के लिए मिट्टी बनाओगे ना, तो सबसे पहले उसमें डालना मिट्टी, उसके बाद रेत, उसके बाद गोबर। गोबर नहीं मिलता तो जो खरीदा हुआ कॉम्पोस्ट वो आता है ना, वही डाल सकते हो। उसके बाद फिर आगे मैं नहा धोकर, नहा धो के आने के बाद अभी थोड़ा सा स्किन केयर भी करना ज़रूरी है। तो बस मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ और थोड़ा सा सीसी क्रीम भी लगाया। उसके बाद फिर बाल वाल बनाऊंगी, उसके बाद फिर जो सिंदूर है वो लगाऊंगी, बिंदी लगाऊंगी, जो रोज़ का है वो तो करना ही पड़ेगा, इसीलिए तो यहाँ पे बस जो डेली स्किन रूटीन है वो मैंने कर लिया है। उसके बाद फिर मैं चली गई हूँ सीधा किचन में और मम्मी को देखा तो मम्मी खाना बना रहे थे और मम्मी यहाँ पे बना रहे अंडा आलू की करी। मुझे बहुत दिनों से खाने का मन कर रहा था तो आज मम्मी ने बना लिया है। उसके बाद करेला और आलू फ्राई बनाया है। उसके बाद फिर मैं बैठी रही थी तो फिर भैया की लड़की बेटी आ गई और ये बोलने लगी कि बाल बना दो। एक दिन क्या इसका बाल बना दिया, ये तो रोज रोज ही आने लगी। और भाभी बोले थे कि मैं बना दूंगी, बोल मैं बोली तो ये बोल रही थी कि नहीं बुआ बना देगी, बुआ बना देगी। फिर यहाँ पे आ गई। तो फिर यहाँ यहाँ मैंने वीडियो ऑन करके इसको बाल बना रही थी ना, तो ये सीधा वीडियो पे ही देख रही थी। मतलब मैं बोली इधर घूम इधर घूम, ये घूम ही नहीं रही थी।
तो फिर इसका बाल बना दिया मैंने, तब तक तो मम्मी ने खाना भी रेडी कर चुके हैं। तो चलिए दिखाती हूँ सबसे पहले तो सलाद, मुझे तो सलाद चाहिए चाहिए। उसके बाद अंडा करी, अंडा और आलू की करी, उसके बाद करेला आलू, उसके बाद चावल था, उसके बाद फिर जो बेम्बो सूट है उसका अचार बनाया था, चटनी <laughs> सॉरी अचार ही है। उसके बाद जो एलिफेंट एप्पल है वो अचार था। तो मैंने बोला था एलिफेंट एप्पल का ये जितना भी मसाला है हमने आम के अचार में डाला है। तो बस यही है आज का जो लंच। और आज मतलब आजकल लंच खा के ना मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि इतना टेस्टी था, इतना टेस्टी था। मेरे खा, खा खाया हुआ जो आ, देख रहे हो आप लोग, मतलब इतनी टेस्टी होकर खा रही हूँ ना, बहुत ही टेस्टी था। उसके बाद फिर हम लोगों ने खाना खा के ख़त्म ही कर रहे थे तो फिर आगे मेहमान। मेहमान कौन है? गांव के हैं मेरे चाची और चाची के घर के सामने वाले नेबर वगैरह वो लोग आए थे। तो फिर यहाँ पे थोड़ी देर बैठे, बैठने के बाद मम्मी ने चाय बनाया, चाय और आ, बिस्किट वगैरह नमकीन वगैरह दिया है। तो अभी चाय वाय नमकीन वगैरह पियेंगे। तो चाय मैंने बनाया था गाइस, लेकिन मम्मी को देने के लिए बोला क्योंकि मैं वीडियो बना रही थी इसीलिए। उसके बाद फिर गाइस मैं हमेशा थैली लेकर सुपारी लेने जाती हूँ ना, तो देखिए हम लोग के मेहमान आते हैं ना तो तामुल मतलब सुपारी देना ही पड़ता है। तो यहाँ पे मम्मी सुपारी दे रहे, उसके बाद फिर यहाँ पे मेरी चाची जो आए थे वो फूल ले, ले जा रहे। मम्मी हमेशा ही चाची के घर जाते हैं ना तो हमेशा ही फूल लेके आते। तो आज चाची की बारी है, सारा घर में जितना भी फूल पौधे जितने भी थे सबके कटिंग कटिंग लेके गए हैं। किसी के पौधे मतलब पुली, किसी के डाल, किसी के कटिंग, सब कुछ लेके गए। तो मैं मम्मी से बोली थी आप जाते हो ना सब कुछ लेके आते हो, आज चाची ने सब कुछ ही लेके चली गई है, एक भी नहीं छोड़ा, एक भी नहीं। तो फिर यहाँ मम्मी ने भी सब कुछ दे ही दिया है। उसके बाद फिर ये लोग भी जाने वाले हैं, तो हमें भी कहीं जाना है, तो इसीलिए तो फिर चाची और जितने भी लोग आए थे सारे लोग चले गए हैं। उसके बाद फिर हम लोग तैयार होने गए और अभी हम जा रहे घर के सामने। तो घर के सामने कहाँ जा रहे आप लोग सोच रहे होंगे, तो जहाँ पे देहांत हो गया था, मैंने बोला था आज है नौवां दिन और वहाँ पे बहुत सारे काम होते हैं और घर के लोग उन लोग के घर के लोग नहीं कर पाते ना, तो इसीलिए जाना पड़ता है। तो रास्ते से जा ही रही थी तो यहाँ पे जो चाय पत्ती तोड़ रहे, वो चाय पत्ती तोड़ रहे थे दीदी लोग, तो मैंने सोचा आप सबको भी थोड़ा सा दिखा दूँ। तो यहाँ पे देखिए पीछे टोकरी लेके कैसे इतने अच्छे से चाय पत्ती तोड़ रहे, बहुत अच्छा लगता है देखने में। और लेकिन इन लोगों को काम करने में बहुत मतलब दिक्कत भी होती है इतनी गर्मी में, हम लोग को देखने में अच्छा लगता है, उन लोगों को तो कितनी दिक्कत होती है। तभी भी अभी क्या करे, करना पड़ेगा, ये सबका अपना अपना मजबूरी है। उसके बाद फिर अभी हम लोग आ गए जहाँ पे देहांत हो गया था उनके घर में, और यहाँ पे दो दिन बाद बरसी है, बरसी मतलब एक साल में करते हैं लेकिन बरसी जैसा ही पूजा होता है। तो अभी इसे आगे नहीं दिखाऊंगी, थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा ना इसीलिए। तो फिर गाइस।
अच्छा नहीं दिखाऊँगी तो मैंने बोल दिया था, लेकिन उन लोगों को नहीं दिखाऊँगी, जो हम लोग काम करें वो दिखा देती हूँ। यहाँ पे हम लोग बनाने आए हैं टपरी मतलब हम लोग का नेपाली में ना जो एक पेड़ होता है, पेड़ के पत्ते से बनाते कटोरी जैसा, उसको बोलते हैं टपरी। अभी हिंदी में मैं कैसे आप सबको बोलूँ, टपरी बोलते हैं। ये हम लोग के शादी में, पूजा में, ऐसे जो किसी के देहांत होते हैं उसमें, श्राद्ध में हर दिन हर रोज़ चाहिए चाहिए। तो देखिए मैंने ऐसे बनाया है और ये फिनिशिंग नहीं है क्योंकि अभी यहाँ पे फिनिशिंग नहीं करते, जो मतलब बरसी का पूजा वगैरह होता है ना तब फिनिशिंग नहीं करते। जब पूजा शादी कुछ शुभ काम होता है ना तब इसका फिनिशिंग इतना सुंदर होता है, कटोरी जैसा ही होता है। तो फिर मैंने एक दो बना लिया और देखिए सारे अपने अपने काम करे और इतने सारे हम लोगों ने बना लिया है। और शाम भी होने वाली थी, चार बज के भी आ, मतलब फोर थर्टी हो गया था शायद, इसीलिए अभी हम घर जा रहे हैं क्योंकि शाम होने वाली है, घर में भी तो बहुत सारा काम है, शाम की फिर तैयारी करनी है, इसीलिए तो फिर हम लोग मम्मी मैं बड़ी मम्मी गए थे तो हम लोग वापस आ गए हैं और ये देखिए घर में भी पहुंच चुके हैं। तो अभी जाते हैं घर और गाइस मुझे ना घर पहुंचते इतना भूख लगने लगा है, पता नहीं आज दिन में तो खाना तो खाई थी मैं, लेकिन मुझे इतनी भूख इतनी भूख लगी थी। तो फिर मम्मी ने बोला आज एक ही आम है, इसके बाद ख़त्म हो चुका है, यही खा ले। मुझे ऐसे बोला मम्मी ने, सच्ची बोल रही हूँ क्योंकि मैं इतनी आम खाती हूँ ना, मम्मी भी तंग आ गई है। तो फिर मैं यही खाने लगी, मुझे बहुत भूख लगी थी और मैं आम देखूँ और ना खाऊँ ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और यहाँ पे भाई आया था तो मुझे छिड़ा रहा था, तो फिर यहाँ पे मैं खा गई आम पूरा ख़त्म। उसके बाद शाम हो गई थी, तो शाम होने के बाद मम्मी कहते हैं पूजा, आप सबको तो पता ही है क्योंकि शाम में पूजा करना बहुत अच्छा है और आप लोग नोटिस किया होगा तो भाभी भी वहाँ पे पूजा कर रही थी। तो उसके बाद फिर अभी शाम होने के बाद मम्मी पूजा करते हैं, उसके बाद फिर खाना बनाते हैं, उसके बाद फिर हम खा लेते हैं। तो बस अभी पूजा हो गया है और अभी बाद में और काम होगा।
आज का जो डेली ब्लॉग का जो डे, डेली काम करती हूँ वो तो मैंने आप सबको दिखा ही दिया है और आज थोड़ा सा ज़्यादा ही बोल गई मतलब एक थोड़ा सा आ, मतलब मैं खुद को लग रहा है कि कुछ थोड़ा सा ज़्यादा बोल गई हूँ तो आप सबको अगर गलत लगे तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा, सॉरी। लेकिन जो मैं मैं फील करती हूँ ना वो मैं आप सबको बताना चाहती थी क्योंकि आप सबने मुझे इतना सारा कमेंट किया है कि हमें भी ब्लॉग बनाना है, हमें भी ब्लॉग बनाना है, इसीलिए मैं चाहती थी कि मतलब आप सबको भी मेरे मन की बात बोलूँ, लेकिन एक छोटी सी ब्लॉग में मेरी मन की बात नहीं बोल पाती हूँ, इसीलिए मैंने जल्दी जल्दी बहुत सारा ही बोल दिया। इसके लिए सॉरी अगर मैं गलती अगर मैंने गलती भी बोला है तो प्लीज़ माफ़ कर दीजिए ना, माफ़ कर दीजिएगा। सो चलिए आज का यही था व्लॉग, दिन भर मैंने यही किया और आज का दिन बहुत ही अच्छा था। I hope आप सबका भी अच्छा होगा। तो आप सबको आज का व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे व्लॉग एंड तक देखने के लिए thank you so much guys. मैं फिर से मिलती हूँ आप सबको दूसरे व्लॉग में। अगर अच्छा लगे व्लॉग तो क्या करना है आप सबको पता है। सो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, फिर मिलते हैं, बाय, गुड नाइट, बाय।